दोस्तों नमस्कार, मैं Uday Kumar The Space Lab के लिए आपके साथ एक शेयर करने जा रहा हूँ। वैशाली और उससे जुड़े जो महत्वपूर्ण टूरिस्ट प्लेस हैं उनका Google Earth पर लोकेशन और थोड़ी जानकारी हमें भी देंगे कि हम आखिर इन जगहों पर रेल से, फ्लाइट से और अगर अपनी गाड़ी है या बाई रोड कैसे पहुँचें। तो हम प्रारंभ करते हैं। ये वैशाली पटना से, पटना एयरपोर्ट की बात करें तो पटना एयरपोर्ट से तकरीबन 60 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये रहा Patna airport. Patna airport Patna airport से हम जेपी सेतु होते हुए निकलेंगे और फिर से सोनपुर, हाजीपुर, लालगंज टच करते हुए बाई रोड हम पहुंचते हैं वैशाली। दूसरा विकल्प जो रेल का है, रेल पहले हाजीपुर हुआ करता था। हाजीपुर मुजफ्फरपुर रोड से इसमें एक एक्स्ट्रा मतलब लाइन की व्यवस्था की गई जो कि वैशाली होते हुए अन्य जगहों को जाती है। तो इन लाइंस को इस नए वाली रेल लाइन से घोसवर से निकलकर ये लालगंज होते हुए वैशाली को टच करती है। और वैशाली में फ़िलहाल अभी जो एक्टिव रेल रूट है वो लालगंज होते हुए वैशाली तक, वैशाली गांव तक ही या वैशाली ब्लॉक के पास जो रेलवे स्टेशन बना है तो वो ये वाला railway station, Vaishali railway station जो लास्ट एक्टिव स्टेशन है और प्रतिदिन गाड़ियों का परिचालन इस पर होता है। किराया नाम मात्र का है, लेकिन फ़िलहाल एक ही ट्रेन चलती है हाजीपुर वैशाली के बीच में हर दिन। तीसरा विकल्प, आप गाड़ी से आते हैं, अपनी गाड़ी से, टैक्सी से, बाइक से, बस से या जैसे भी हो। तो आप हाजीपुर से 36 किलोमीटर, मुजफ्फरपुर से 35 किलोमीटर और छपरा से भी लगभग उतनी ही दूरी पर स्थित है वैशाली। एक बार वैशाली जब आप पहुंच जाते हैं तो आप एक सेंटर पॉइंट याद रख सकते हैं, हाई स्कूल या tourist centre. High school चौक ऐसा जगह है जहां से ही आपको लगभग सारे टूरिस्ट प्लेसेस पर जाना होगा। हम सबसे पहले चलेंगे जो सबसे ज़्यादा विजिटेड प्लेस है वैशाली का, और वह जगह है abhishek pushkarni, जिसे लोकल भाषा में kharauna बोला जाता है। इस पर एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी मैंने शेयर कर रखा है और उसको आप देख सकते हैं। मैं इसका लिंक डाल दूंगा, Vaishali tourist attractions part one. इसमें अनेक पार्ट आएंगे, जैसे पार्ट टू, पार्ट थ्री वगैरह सब आएंगे। तो ये abhishek pushkarni हो गया। मेन रोड अर्थात स्टेट हाईवे से kharauna मोड़ से इसकी दूरी हो जाती है एक किलोमीटर इस इस पर्टिकुलर पॉइंट तक। यहाँ एक बार अगर आप आ गए तो आपको आसपास में vishwa shanti stup, abhishek pushkarni, Vaishali museum, अस्थि अवशेष और अस्थि अवशेष प्राचीन काल से ही यहाँ पर रखा हुआ है। भगवान buddha की जो अस्थियाँ जो अंतिम याद के रूप में आठ जगह रखी गई थी, उसमें यहाँ पर भी अस्थि अवशेष का एक हिस्सा है। अब इसके लिए रिसेंटली जो आप Google Earth पर आज अक्टूबर 2022 की हम बात कर रहे हैं, अंडर कंस्ट्रक्शन कुछ फीचर्स दिख रहा है। तो ये बहत्तर एकड़ ज़मीन अधिग्रहण किया गया और इसमें museum वगैरह भी बनाया जा रहा है तथा अस्थि अवशेष भी इसमें रखा जाएगा। पुराना museum ही हुआ करता था। तो ये हो गए पहला लोकेशन जहाँ पर कि कई सारे अट्रैक्शंस हैं। यहाँ पर रुकने के लिए आपके पास आम्रपाली होटल, वैशाली रेसिडेंसी, खाने पीने की भी अच्छी व्यवस्था इस पॉइंट पर आपको मिल जाएगी। बाकी जगह पर आवश्यक नहीं कि आपको ये सारी व्यवस्थाएं मिले, लेकिन यहाँ पर आपको खाने की व्यवस्था, रहने की व्यवस्था, लेकिन ये दोनों होटल थोड़ा हाई रेंज में आएगा। अगर बजट में चाहिए तो आपको मेन रोड आना होगा और मेन रोड से लगे हुए कई सारे होटल्स आपको मिल जाएंगे। हम फिर से यहाँ से आते हैं हाई स्कूल चौक या टूरिस्ट सेंटर के पास। यहाँ से एक किलोमीटर दूसरे दिशा अर्थात पूरब की तरफ जब हम जाएंगे तो kaman chhapra एक गांव है। उस गांव में हम देखते हैं chaumukhi mahadev एक अति सुंदर मंदिर का निर्माण अभी किया गया है और इसके बारे में भी एक डिटेल वीडियो निश्चित रूप से हम Vaishali tourist attractions में डालेंगे। तो ये एक पॉइंट होगा घूमने का। फिर से हमें आना है स्कूल चौक। स्कूल चौक से हम वैशाली गढ़, जिसके नाम पर raja vishal के garh पर के नाम पर इस स्थान का नाम वैशाली पड़ा, लिच्छवी राजा थे राजा विशाल। तो हम वहाँ आते हैं, वहाँ हमें खंडहर दिखाई देते हैं या खुदाई करके निकाला हुआ ये जगह दिखाई देता है। हमें याद है जब बचपन में यहाँ पर सारे लड़के बच्चे गांव के क्रिकेट खेला करते थे।
हालांकि खेलने को तो अभी खेल लेते हैं, लेकिन उस समय यहाँ पर खुदाई इतना इस स्तर पर नहीं हुआ था। और यहाँ से जो भी सामान निकला है फ़िलहाल इसमें से ज़्यादातर पटना में है, जो वैशाली museum बन जाने पर यहाँ आ जाएगा। तो वैशाली गढ़ के बारे में भी एक डिटेल वीडियो हम लाने जा रहे हैं। और फिर से हम आएंगे स्टेट हाईवे वैशाली स्कूल के पास। यहाँ से अब हम उत्तर की तरफ बढ़ेंगे। बखरा मोड़ से अगर हम बाईं ओर मुड़ जाते हैं, बखरा की तरफ जाते हैं, तो कुछ दूरी पर चलने के बाद ashok stambh का एक मोड़ आता है। ashok stambh मेन रोड से 250 मीटर अंदर है और जैसा कि सम्राट अशोक द्वारा अनेक स्थानों पर इन स्तंभों का निर्माण किया गया था, उसमें एक स्थान ये भी है। यहाँ इस पर हम डिटेल में फिर से एक वीडियो बनाएंगे। और फिर यहाँ से निकलने के बाद या तो आप वापस बखरा मोड़ आइए और हाईवे लेकर आप basukund पहुँचिए, और basukund पहुँचने के बाद फिर आप पहुँचते हैं श्री mahaveer का जन्म स्थान basukund. इस पर भी एक वीडियो बनता है, बन बनाया जाएगा और हम आपसे शेयर करेंगे। और अंत में जो सबसे tourist की जानकारी में जो सबसे कम है वो है bawan mandir. बड़ी ही बुरी अवस्था में है और इसका भी एक वीडियो बनेगा। यह जब आप वैशाली स्कूल से वैशाली ब्लॉक की तरफ आते हैं तो थोड़ी दूर आगे बढ़ने के बाद वहाँ पर साइन बोर्ड लगे हुए हैं, उससे आप आ सकते हैं bawan mandir की तरफ। bawan mandir में जैन मंदिर भी है और बावन भगवान की यहाँ पर मंदिर भी है, हिंदू मंदिर भी है। यहाँ पर bauna पोखर भी है। इसकी स्थिति बड़ी ही जर्जर है, जो कि मेरे आने वाले वीडियो में आपको दिखाई देगा। अब रह गई बात कि हम इतना करने के बाद लगभग हमने कवर कर लिया। एक बार अगर हम समराइज करें tourist attractions में तो abhishek pushkarni, vishwa shanti stup, उसके बाद chaumukhi mahadev, raja vishal ka garh, ashok stambh और ashok stambh से लगा हुआ पुराना शांति स्तूप, उसके बाद भगवान mahaveer का जन्मस्थान basukund और अंततः बावन पोखर और bawan mandir. तो इतना करने के बाद हम लगभग ये कह सकते हैं कि हाँ, यहाँ इतने सारे tourist अट्रैक्शंस हैं। रहने के लिए जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पर होटल्स की अब कमी नहीं रह गई है। खाने पीने की सुविधा, ज़्यादातर सुविधा की अगर हम बात करें तो वो आपको मिलता है abhishek pushkarni और हाई स्कूल चौक के आसपास वाले एरिया में ही। तो मित्रों, इस वीडियो के को हम यहीं विराम देते हैं और एक एक करके ऑलरेडी मैंने abhishek pushkarni पर एक वीडियो डाल रखा है। अगला वीडियो हमारा जल्द ही आएगा, जो कि किसी एक और tourist attraction के बाद होगा, के जो, जो किसी tourist attraction पर आधारित होगा। Thank you.